पा रहे हैं। तो सांसदों को बुलाएं, जिन सांसदों ने उस, उन दो युवाओं को पकड़ा, झेला, खुद देखा, आई विटनेस थे, उनको बुलाए, उनसे पूछताछ कीजिए कि क्या हुआ, क्या नहीं देखा। उनसे, उनको भी नहीं बुलाया जा रहा। जो स्वयं वहां पे ऑन स्पॉट है उनको भी नहीं बुलाया जा रहा। तो पूरी तरीके से सरकार इस चूक को दबाने की कोशिश कर रही है। ये जो उनकी घोर लापरवाही हुई है उसको दबाने की कोशिश कर रही है। हम तो चाहते हैं कि वे सांसद जो इसके पास से ये दो लोग आए और वे सांसद जिन्होंने आज हमें बचाया, वो चेंबर स्टाफ, वो parliament स्टाफ, सभी को पूछताछ करके पूरी जानकारी ले और हमसे भी राय ले कि क्यों हमने क्या देखा है जब से ये नया parliament बना है, हमने क्या अनुभव किया है कि किस प्रकार से ये parliament, नया parliament आज भी अधूरा है, बहुत से लापरवाही है, बहुत से चूक है। हमने खुद, हम बार-बार देख रहे हैं कि कितने बड़े-बड़े सिक्योरिटी लैप्सेस है, हमें अपने आंखों से दिख रहा है यहाँ पे।
सर जो गैस की स्वास्थ्य जांच भी कराई गई क्या कि क्या वजह हो सकती है, कोई आप लोगों पे इफेक्ट आया है?
कोई भी नहीं। आप सोचो, पहले तो किसी हार्ट पेशेंट के बीपी को लेके, किसी महिला को मेंटली अगर कुछ उनको ट्रॉमा हुआ, किसी को सिम्टम्स को लेके अगर कोई अस्थमा पेशेंट है, क्या अस्थमा का कोई समस्या है। अब जानकारी भी पता चल रहा है कि गैस पॉइजनस नहीं है, लेकिन दो घंटे बाद ये बोल पा रहे हैं, समय समय पे तो कोई नहीं। तो क्या प्रोसीजर है, क्या प्रोटोकॉल है? करोड़ों का पैसा आपने नए parliament के, के निर्माण में तो खर्च कर दिया, लेकिन सुरक्षा में इत, इतनी बड़ी छूट, आज तो इस परीक्षा में हमें पता चल गया है कि सुरक्षा की किसी प्रकार से तैयारी नहीं है। ये तो भगवान का लाख लाख शुक्र है कि किसी को कुछ हुआ नहीं, लेकिन अगर वास्तविक में कोई बुरी मंशा को लेकर लोग आते तो आज हम देख रहे हैं कि कितने हमारे यहाँ पे पूरी जो प्रशासनिक और सिक्योरिटी की जो यहाँ पे तैनात हैं, कितने ये तैयार नहीं हैं और इनकी कोई भी यहाँ पे प्रोटोकॉल ना प्रोसीजर ना हेल्थ डॉक्टर की तरफ से ना पुलिस कर्मचारियों की तरफ से देखा।
सर आखिरी सवाल सर, पहले से हो रही है क्योंकि जितनी हाइट है वहां से कूदना और कहाँ कौन सी विजिटर गैलरी तो तीन चार है वहां पर जो रो है, तो वहां से कूदना तैयारी पहले से हो रही होगी।
मैं मैं तो इसलिए चाहता, जानकारी तो पहले सांसद को बुलाए ना, जिस भाजपा सांसद के पास पे वो दो लोग आए, आए कैसे? उस भाजपा सांसद को तो पूछे कि अब वो उन लोगों को जानते नहीं जानते, कैसे उन्होंने पास दिया, कब उन्होंने पास दिया, कौन उन्होंने उन, उस सांसद से मुलाकात की। सबसे पहले आज तक तो जो पहले प्रथम कड़ी है उस कड़ी पर ही ये सरकार काम नहीं कर रही।